हेलो डियर स्टूडेंट, हम कंटिन्यू कर रहे हैं class eighth science chapter fourteen chemical effects of electric current. Previous videos में हमने जो था काफ़ी कुछ देखा और उसके बाद हम जो लास्ट वीडियो में देख रहे थे उसमें हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग के बारे में देख रहे थे कि इलेक्ट्रोप्लेटिंग दरअसल होती क्या है। तो जब भी किसी एक मेटल पे दूसरी मेटल की कोटिंग की जाती है तो वो क्या कहलाती है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहलाती है। और काफ़ी सारी चीज़ें आपने इलेक्ट्रोप्लेटेड देखी होगी, जैसे हम जब भी कोई आ, मतलब इस तरह से मेटल आइटम्स लेते हैं, स्पेशली जैसे मान लीजिए स्टील का या हम जो टैप वगैरह लेके आते हैं या फिर बाइसाइकिल ली है तो हमने उस पर देखते हैं कि काफ़ी चमकदार और एकदम शाइन करती हुई दिखाई देती है। तो वो सब जो होता है वो ड्यू टू the electroplating होता है। अब ये इलेक्ट्रोप्लेटिंग किस तरह से की जाती है वो हम इस वीडियो में देखेंगे। आपने अगर हमारे प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल Brajesh Bagdi पे जाके वीडियोस देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं वीडियो को शेयर करें एवं बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो हम ये जो स्टार्ट करने जा रहे हैं ये है activity 14.7। We will need copper sulphate and two copper plates of size around 10 centimetre and 4 centimetre. हमें क्या, क्या चाहिए? कॉपर सल्फेट चाहिए, है ना, एंड दो कॉपर की प्लेट चाहिए। लगभग इनका साइज़ कितना होना चाहिए? 10 सेंटीमीटर इंटू 4 सेंटीमीटर, मतलब लेंथ 10 सेंटीमीटर की और विड्थ जो हो वो 4 सेंटीमीटर की, इस तरह से हो। Take 250 M L of distil water in a clean and dry beaker, और हमको एक साफ एवं सूखे बीकर में डिस्टिल वाटर लेना है। Dissolve 2 teaspoons of copper sulphate in it, और इसमें क्या करना है, अब हमको 2 चम्मच कॉपर सल्फेट मिलाना है। Add a few drops of dilute sulphuric acid to copper solution to make it more conducting, और इसमें कुछ drops dilute sulphuric acid, sulphuric acid होता है H two S O four, acid मिलाने के कारण इसकी कंडक्टिविटी जो है वो बढ़ जाएगी। कंडक्टिविटी मतलब चार्ज जो है वो आसानी से फ्लो हो जाएँगे। Clean copper plates with sand paper, और हमने जो कॉपर प्लेट्स ली है उनको सैंड पेपर से साफ़ करना है। क्यों? क्योंकि अगर इसके ऊपर ऑक्सीडेशन की लेयर है तो फिर क्या होता है, कंडक्शन में प्रॉब्लम जाती है, है ना, मेटल रिएक्ट नहीं करती है, तो वो जो लेयर है वो एकदम क्लीन हो जाए, इसलिए हम उसे सैंड पेपर से साफ़ करते हैं। Now rinse them with water and dry them, अब उसे पानी से धो के और सुखा लेना है। Connect the copper plates to the terminals of battery and immerse them in a copper sulphate solution. अब जो कॉपर प्लेट्स हैं इनको बैटरी के टर्मिनल से कनेक्ट करके और कॉपर सल्फेट का जो सॉल्यूशन लिया है उसमें हमने डुबो देना है। ये देखिए इस तरह से, है ना, इस तरह से कनेक्ट कर लिया है, पूरा लगा दिया है और इस तरह से उसमें डिप कर देना है, इमर्स्ड कर देना है। फिर आ, तो अब ये देखिए ये कॉपर प्लेट्स हो गई हैं, ये भी कॉपर प्लेट है, ये कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन है, ये बैटरी है और ये कनेक्टिंग वायर है। Allow the current to pass for 15 minutes, अब हमें लगभग 15 मिनट तक करंट पास करना है। Now remove the electrodes from the solution and look at them carefully.
अब हमें इलेक्ट्रोड को सॉल्यूशन में से हटा देना है और उसे देखना है। Do you find any difference in any one of them? क्या आपको कुछ डिफरेंस दिखाई दे रहा है दोनों में से किसी एक में? Do you find a coating over it? क्या आपको उसके ऊपर एक कोटिंग दिखाई दे रही है? What colour is the coating? Note down the terminal of battery which with this electrode is connect. और उसके बाद स्पेशली ये ध्यान देना है कि हमने कौन सा इलेक्ट्रोड किस टर्मिनल से कनेक्ट किया हुआ है। जैसे हम इसमें देखें तो हमारा ये वाला इलेक्ट्रोड जो है ये पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट है, इसलिए हम इसे एनोड बोलते हैं। जो इलेक्ट्रोड पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट रहता है वो एनोड कहलाता है, और ये दूसरा वाला किससे कनेक्ट है? नेगेटिव से। तो ये जो है ये नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट है, तो ये जो है ये कैथोड कहलाएगा। अब एक्चुअली यदि हम रिएक्शन देखें तो कॉपर सल्फेट का फॉर्मूला होता है C U S O four. C U S O four में कॉपर जो होता है वो पॉजिटिव चार्ज होता है, एस ओ फोर जो होता है वो नेगेटिव चार्ज होता है। तो अब होगा क्या, ये जो पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, तो अब इनमें से जो नेगेटिव आयन होगा वो पॉजिटिव की तरफ मूव करेगा और जो पॉजिटिव आयन होगा वो नेगेटिव की तरफ मूव करेगा। मतलब सल्फेट जो होगा वो पॉजिटिव प्लेट की तरफ आएगा और कॉपर जो होगा वो नेगेटिव प्लेट की तरफ जाएगा। तो अब एक्चुअल में होगा क्या, इस प्लेट के ऊपर कॉपर की कोटिंग होने लगेगी, है ना। इस प्लेट पे क्या होने लगेगा, कॉपर की प्लेटिंग, और उसको फुलफिल करने के लिए यहाँ से कॉपर डिजॉल्व होके इस कॉपर सल्फेट में मिलने लगेगा। मतलब ये जो है यहाँ पर ये कोटिंग दिखाई देगी और यहाँ थोड़ी सी कॉपर सल्फेट जो है यहाँ पे डिजॉल्व होने लगेगा। तो ये रिएक्शन जो है हम देखेंगे, ठीक है ना। When electric current is passed through the copper sulphate solution, copper sulphate dissociate into copper and sulphate. वही बताया, जैसे इलेक्ट्रिक करंट पास किया जाएगा कॉपर सल्फेट किसमें डिसोशिएट हो जाएगा, कॉपर एंड सल्फेट में, ठीक है। The free copper gets drawn to the electrode connect to the negative terminal of the battery. अब यहाँ पे जो फ्री कॉपर है वो क्या होगा, नेगेटिव टर्मिनल की तरफ जाएगा, है ना। कॉपर जो है मैंने अभी आपको बताया, ये वाला जो कॉपर रहेगा वो पॉजिटिव होता है, तो ये वाले टर्मिनल की तरफ, नेगेटिव टर्मिनल की ओर मूव करेगा, ठीक है। And get deposited, but what about the loss of copper from the solution. अब वही है कि कॉपर का जो लॉस हो रहा है तो उसमें क्या होगा, तो जो दूसरा इलेक्ट्रोड है उसमें से इक्वल अमाउंट ऑफ कॉपर जो है वो डिजॉल्व होता जाएगा सॉल्यूशन में। Thus the loss of copper from the solution जो है is restored and process continue. और जो लॉस हुआ है कॉपर सल्फेट में से कॉपर का वो रिस्टोर्ड होता रहेगा पॉजिटिव टर्मिनल वाले कॉपर से, और ये प्रोसेस कंटिन्यू होती रहेगी। तो this means that copper get transferred from one electrode to the another. अब इस तरह से कॉपर का जो ट्रांस ट्रांसपोर्ट होता है वो एक इलेक्ट्रोड से दूसरे पे होता रहेगा।
The process of depositing a layer of any desired metal on another metal by means of electricity is called electroplating, है ना। अब इस तरह से डिज़ायर्ड मेटल की प्लेटिंग जो कहलाती है, ठीक है ना, हम जिस मेटल की चाहें, यहाँ तो हमने कॉपर की करी, गोल्ड की की जाती है, सिल्वर की की जाती है, जिंक की की जाती है, है ना। तो हमें जिसकी भी प्लेटिंग करनी होती है हम उसे क्या कर देते हैं, कौन से उस पर करेंगे, पॉजिटिव टर्मिनल पे ऐड करेंगे, और जिसको करना है, जिस पे करना है उसको हम निगेटिव टर्मिनल पे लगा देते हैं। और इस तरह से हम और सेम जो है वो सॉल्यूशन ले लेते हैं। अब जैसे मान लो हमें अगर सिल्वर की प्लेटिंग करनी है तो हम सिल्वर की इलेक्ट्रोड यूज़ करेंगे। तो हमें जैसे मान लो किसी स्पून पे सिल्वर की प्लेटिंग करनी है तो स्पून हम जो है वो निगेटिव टर्मिनल पे लगा देंगे और वो सिल्वर की प्लेट पॉजिटिव टर्मिनल पे लगा देंगे। और हम यहाँ पर हमने कॉपर सल्फेट लिया था, इसकी जगह हम सिल्वर सल्फेट ले लेंगे, ठीक है ना। तो इस तरह से ये जो है, तो ये जो कहलाती है, ये क्या कहलाती है, electroplating. It is one of the most common application of chemical effects of electric current. ये सबसे कॉमन, मोस्ट कॉमन एप्लीकेशन है ना, सबसे ज़्यादा जो यूज़ की जाती है वही ये जो है इलेक्ट्रोप्लेटिंग का यूज़ किया जाता है। अब ये कहाँ कहाँ यूज़ की जाती है ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। ये वीडियो आप ध्यान से देखिए, इसमें कोई भी डाउट, कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। एक बार बुक ज़रूर रीड करिएगा। Keep study, keep watching. Thank you so much.